मेरे प्यारे भाई, आप सभी को नमस्कार। तो आज इस वीडियो में मेरे भाई आप लोग को जो हाँ ना, हम लोग प्रकाश का परावर्तन को आगे की ओर बढ़ाएँगे और हमने पिछले क्लास प्रकाश का परावर्तन में समतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब, सॉरी समतल दर्पण का उपयोग, अवतल दर्पण का उपयोग और उत्तल दर्पण का उपयोग हमने कंप्लीट किया था। आज जो हाँ ना, हम लोग समतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब, अवतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब और अवतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब की व्याख्या करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं समतल से। ये आपके लिए सवाल है, नंबर आप देख लीजिएगा कितना नंबर चल रहा है। समतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब, बना प्रतिबिंब की व्याख्या करें, की व्याख्या करें, ये सवाल। देखो जी, समतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब की बात करेंगे, हर एक पॉइंट में लिखते चलेंगे, ठीक है ना। क्या ऐसे लिख देते हैं, समतल दर्पण द्वारा, समतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब, बना प्रतिबिंब डैश, उसके बाद लिखो फर्स्ट में बना प्रतिबिंब हमेशा सीधा होता है, हमेशा सीधा होता है, ये पहला पॉइंट। दूसरा, सीधा है तो काल्पनिक होता है, ठीक है ना। यहां भी लिख सकते हैं हमेशा काल्पनिक होता है, हमेशा क्या होता है, काल्पनिक होता है, हमेशा काल्पनिक होता है। तीसरा में आ जाओ, वस्तु के आकार के बराबर होता है, वस्तु के आकार के बराबर होता है, वस्तु के आकार के बराबर होता है।
वस्तु के आकार के बराबर होता है। चौथा में चलेंगे। देखो, समतल दर्पण में चेहरा देखिएगा तो जो आपका चेहरा एक्चुअल रहेगा वही दिखाएगा, सीधा दिखाता है, दर्पण के अंदर होता है, ठीक है ना, आकार में बराबर होता है। इसके बाद इसके बाद ये भी लिख सकते हैं कि दर्पण के पीछे होता है, है कि नहीं। एक और बात, पार्श्विक रूप से उल्टा होता है, रूप से उल्टा होता है, पार्श्विक रूप से उल्टा होता है मेरे भाई, बात को समझो। पार्श्विक रूप से उल्टा होता है, जैसे कि आप हाथ जो है ना ऐनक में मान लेते हैं right hand right hand side चलाइएगा तो उसमें आपको लगेगा कि लेफ्ट हैंड साइड हाथ चल रहा, ठीक है ना। दायां हाथ चलिएगा तो आपको ऐसा महसूस होगा दर्पण में इमेज पर कि लगता है बायां हाथ चला रहे हैं, ठीक है ना। ये ऐसा दर्पण में होता है। आप इस हाथ से भोजन करिएगा, अगर दर्पण सामने है तो आप जो है ना भोजन करते हुए प्रतिबिंब को देखिएगा तो आपको लगेगा कि उल्टा हाथ से जो है ना ये हाथ दहिना से नहीं बल्कि बायां हाथ से लगता खाना खा रहे हैं। तो इसको हम लोग पार्श्विक रूप से उल्टा कहते हैं। यही कारण है कि एम्बुलेंस पर लिखा हुआ अक्षर जो है ना उल्टा अक्षरों में लिखा जाता, इसलिए कि उसका प्रतिबिंब जो है ना पार्श्विक रूप से उल्टा होता है। तो अगर सीधा लिखेंगे तो उल्टा बना देगा, अगर उल्टा लिखेंगे तो सीधा बना देगा, ठीक है ना। तो एम्बुलेंस पर आप लोग देखे होंगे कि एम्बुलेंस उल्टा जो है ना अक्षर से लिखा हुआ रहता है। तो याद रखेंगे कि समतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब जो है ना पार्श्विक रूप से क्या होता है, उल्टा होता है। अगले पेज पर आते हैं, चार के बाद पांच पर। इसके बाद दर्पण के पीछे होता है जी, दर्पण के क्या होता है, पीछे होता है। दर्पण के क्या होता है, पीछे होता है। मेरे भाई दर्पण के क्या होता है, पीछे होता है, ठीक है ना। इसके बाद जो है ना, अब तो कुछ बचा नहीं, याद रखना है कि समतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब सीधा होता है, काल्पनिक होता है, है कि नहीं, आकार में बराबर होता है, पार्श्विक रूप से उल्टा होता है, है कि नहीं, दर्पण के अंदर होता है। एक और बात आप ऐड कर सकते हैं कि समतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब को पर्दे पर प्राप्त नहीं किया जाता, क्योंकि काल्पनिक है, काल्पनिक को हम पर्दे पर प्राप्त नहीं कर सकते हैं। क्लियर? तो अब आगे की ओर बढ़ते हैं, पांच को पर्याप्त है। अब चलते हैं अवतल दर्पण का या अवतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब की व्याख्या करें। अवतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब, बना प्रतिबिंब की व्याख्या करें, व्याख्या करें। चलिए जी, अब देखिए पहले अवतल दर्पण हम यहाँ बना लेते हैं। ये है अवतल दर्पण। अवतल दर्पण का ये प्रधान अक्ष है, जिसमें ये पोल है, ये फोकस है, ये केंद्र है और ये अनंत बिंदु है जी, ठीक है ना। देखो इसमें कई स्थिति बनता है। पहला देखो, इसमें डिपेंड करता है कि वस्तु कहाँ रखा हुआ है, वस्तु किस स्थिति में है, किस स्थान पर है। अगर बउआ वस्तु अनंत पर होता है, ठीक है ना, लिखते चलेंगे, यदि वस्तु अनंत पर होता है, अनंत पर होता है, अनंत पर होता है तो अवतल दर्पण द्वारा, तो अवतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब, बना प्रतिबिंब, बना प्रतिबिंब। देखो बउआ, अगर वस्तु को अनंत पर रख देंगे तो इसका प्रतिबिंब फोकस पर बनता है। कहाँ बनता है? फोकस पर बनता है। और एकदम छोटा होता है, बहुत छोटा होता है। देखिए यहाँ पर ये बड़ा वस्तु है, इसका प्रतिबिंब फोकस पर बनता है। ये याद करना पड़ेगा। ऐसे रे डायग्राम से इसको बना भी सकते हैं, लेकिन यहाँ पर ही मैं बनाऊंगा नहीं क्योंकि बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा, इसलिए आपको हम शॉर्टकट में खींचेंगे। यदि वस्तु अनंत पर होता तो अवतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब, अवतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब, एक एक पॉइंट जो है ना लिखते चलेंगे, ठीक है ना। अवतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब डैश करके लिखेंगे पहला स्टार में कि फोकस पर होता है। कहाँ होता है? फोकस पर होता है, फोकस पर होता है। उसके बाद फोकस पर होता है मेरे भाई, उल्टा होता है, उल्टा होता है।
उसके बाद बहुत छोटा होता है, ये अपने आप में शब्द बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत छोटा होता है, छोटा होता है। उसके बाद मेरे भाई वास्तविक होता है जी, क्या होता है? वास्तविक होता है। एक और पॉइंट चलेगा इसमें, दर्पण के सामने होता है, दर्पण के एकदम सामने फोकस है, उसी के सामने बनेगा, दर्पण के सामने होता है, दर्पण के सामने होता है, ठीक है ना। तो ये आपका क्लियर हो गया। अभी हमने वस्तु को अनंत पर रखा तो प्रतिबिंब फोकस पर बना, ठीक है ना, उल्टा बनता है, बहुत छोटा होता है, वास्तविक होता है, दर्पण के सामने होता है। ये आपके लिए क्वेश्चन है पाँच पॉइंट, इसको आप याद कर लेंगे, ठीक है ना, कि वस्तु अनंत पर होगा तो प्रतिबिंब फोकस पर होगा, उल्टा होगा, बहुत छोटा होगा और मेरे भाई वास्तविक होगा और दर्पण के सामने होगा। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं अगला पेज की ओर। ये आप चलेगा आप टू नंबर में, ये तो हेडिंग दिया हुआ, आप टू नंबर लेके चलेंगे, ये दर्पण सबके लिए सेम है, ठीक है ना। अब यदि वस्तु अनंत और केंद्र के बीच रखेंगे, यानी कि यहाँ रखेंगे, अनंत पर तो चेक कर लिए हम लोग, अनंत पर तो देख लिए, अब क्या करेंगे, वस्तु को अनंत और केंद्र के बीच रखेंगे तो इसका जानते हैं प्रतिबिंब फोकस और केंद्र के बीच आ जाता है, फोकस और केंद्र के बीच, और उल्टा होता है। इस बार बहुत छोटा नहीं बोलना है, इसके केस में छोटा होता है, वास्तविक होता है, दर्पण के सामने होता है। चलिए जी इसको आगे बढ़ाते हैं। ये दूसरा में है, यदि वस्तु अनंत और केंद्र के बीच होता है, केंद्र के बीच होता है, तो अवतल दर्पण द्वारा, तो अवतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब, बना प्रतिबिंब, अवतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब हुआ, बोलेंगे फोकस और केंद्र के बीच होता है, बीच होता है।
फोकस और केंद्र के बीच होता है, याद रखेंगे। लो डायग्राम क्लियर कर देते हैं। यही तो है अवतल दर्पण जी। ये पोल है, ये फोकस है और ये केंद्र है, ये अनंत है। जब अनंत और केंद्र के बीच रखेंगे तो इसका प्रतिबिंब जो है ना, फोकस और केंद्र के बीच बनता है, फोकस और केंद्र के बीच बनता है। उल्टा होता है, उल्टा होता है। उसके बाद आ जाओ, उल्टा होता है, छोटा होता, बहुत छोटा नहीं, वहां पर छोटा, बहुत छोटा था, यहां पर छोटा होता, छोटा होता है। उसके बाद आ जाओ, वास्तविक होता है, वास्तविक होता है, दर्पण के सामने होता है, दर्पण के सामने होता है, दर्पण के सामने होता है। ठीक है ना, यहां तक क्लियर कर लेंगे। याद रखेंगे कि यदि वस्तु अनंत और फोकस के बीच, सॉरी, अनंत और केंद्र के बीच होता है, अनंत और केंद्र के बीच होता है, तो अवतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब फोकस और केंद्र के बीच होता है, छोटा होता है, उल्टा होता है, वास्तविक होता है, दर्पण के सामने होता है। उसके बाद अब जो है ना, हम लोग तीसरा में केंद्र पर ले आएंगे। इस बार वस्तु को एकदम जो है ना खींच करके केंद्र पर लाएंगे। देखिए ये अवतल दर्पण है, ये बुआ पोल है, ये फोकस है, केंद्र है। इस पर वस्तु को जो है ना केंद्र पर लाएंगे तो इसका प्रतिबिंब जो है ना केंद्र पर बनता है, केंद्र पर ही बन जाता है। लिखते हैं यदि वस्तु केंद्र पर होता है, केंद्र पर होता है तो अवतल दर्पण द्वारा, अवतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब पहला में लिखेंगे केंद्र पर ही होता है, याद रखेंगे। केंद्र पर रखेंगे तो केंद्र पर ही बनता है, केंद्र पर होता है, दूसरा स्टार में उल्टा होता है, उल्टा होता है। उसके बाद आकार में यहाँ पर बराबर हो जाता है, बराबर होता है। उसके बाद आ जाओ, इसके बाद आप बोल सकते हैं वास्तविक होता है, वास्तविक होता है, दर्पण के सामने होता है, दर्पण के सामने होता है। चलिए जी, अब हम लोग जो हाँ ना केंद्र और फोकस के बीच लाते हैं। इसके लिए चार नंबर पॉइंट चलेगा। यदि वस्तु केंद्र और फोकस के बीच होता है, केंद्र और फोकस के बीच होता है, तो अवतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब, अवतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब, अवतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब। देखो जी, बात को समझिएगा, ये आपका अवतल दर्पण है जिसमें ये वाला पोल होता है, ध्रुव बोलते हैं, ये फोकस है और ये क्या है, केंद्र है। इस बार जो हाँ ना केंद्र और फोकस के बीच में रख रहे हैं तो प्रतिबिंब भाग जाएगा आपका केंद्र और अनंत के बीच, क्योंकि प्रतिबिंब को आप दर्पण की ओर ला रहे हैं, सॉरी वस्तु को आप दर्पण की ओर ला रहे हैं तो प्रतिबिंब दर्पण से दूर की ओर भाग रहा। ये आपको दिमाग तो लगाना पड़ेगा कि वस्तु को जब दर्पण की ओर ला रहे हैं तो इसका प्रतिबिंब दर्पण से दूर भाग रहा, तो केंद्र और फोकस के बीच रखेंगे तो यहाँ पर प्रतिबिंब केंद्र और अनंत के बीच बनता है। यही यहाँ लिखना है कि केंद्र और अनंत के बीच होता है होता है, ठीक है ना। दूसरा स्टार उल्टा होता, कैसा होता है जी? उल्टा होता है। मेरे भाई बराबर हो गया तो बड़ा की ओर जाएगा, ये बड़ा होता है। उसके बाद आ जाओ, वास्तविक होता, अभी तक वास्तविक बन रहा है जी, वास्तविक होता है। उसके बाद आ जाओ, दर्पण के सामने होता है, दर्पण के सामने होता है। एकदम पॉइंट को जो हाँ ना याद रखेंगे, ठीक है ना, कि अगर वस्तु को आप अगर फोकस और केंद्र के बीच रखते हैं तो इसका प्रतिबिंब जो है ना केंद्र और अनंत के बीच जाता है। यही तो लिखा गया है, केंद्र और अनंत के बीच होता है, उल्टा होता है, बड़ा होता है, वास्तविक होता है, दर्पण के सामने होता है। एकदम लॉजिकली इसको समझने का प्रयास करेंगे, समझ में आ जाएगा। अब क्या करने वाले हैं, वस्तु को तो हम लोग केंद्र और फोकस के बीच ले आए, अब फोकस पर ले जाएँगे, जो कि अगला पेज में जाएगा, पाँच नंबर में। यदि वस्तु फोकस पर होता है, फोकस पर होता है तो अवतल दर्पण द्वारा, अवतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब, बना प्रतिबिंब बउआ फोकस पर रखेंगे तो अनंत पर चला जाएगा, अनंत पर होता है। देखो डायग्राम से क्लियर है, ये अवतल दर्पण है जी, जिसमें आपको ये पता है कि पोल है, ये फोकस है और ये क्या केंद्र है और ये अनंत है। जब वस्तु को फोकस पर ला के रखिएगा तो इसका प्रतिबिंब अनंत के पास चला जाता, बहुत बड़ा बनता, ठीक है ना, अनंत पर होता है। उसके बाद हाँ उल्टा तो होता है, अभी भी उल्टा चल रहा है, उल्टा होता है।
उसके बाद बहुत बड़ा होता है, बहुत बड़ा होता है। उसके बाद आ जाइए जी, बहुत बड़ा होता है। इसके बाद आप क्या लिखेंगे? वास्तविक होता है। अभी तक वास्तविक दे रहा है मेरे भाई, दर्पण के सामने है। देखो वास्तविक रहेगा तो दर्पण के बाहर, जिसको दर्पण के सामने बोल रहे हैं, सामने होता है, सामने होता है। देखो जी, यहाँ तक क्लियर होना चाहिए। अब देखिए फोकस और ध्रुव के बीच रखने वाले हैं, यहाँ पर एक स्थान और बच रहा, आगे की बढ़ाते हैं। ये आपका जो है ना, शायद छह पॉइंट जाएगा। यदि वस्तु वस्तु फोकस और ध्रुव के बीच होता है, फोकस और ध्रुव के बीच होता है, ध्रुव के बीच होता है, तो अवतल दर्पण द्वारा, अवतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब, बना प्रतिबिंब। अब देखिए अवतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब, देखो दर्पण के पीछे भाग जाता है, दर्पण के पीछे होता है, दर्पण के क्या होता है? पीछे होता है, ठीक है ना, क्योंकि अनंत इधर चला गया था, बात को समझेंगे। ये डायग्राम है जी, ये बुआ क्या है? पोल है, फोकस है, सेंटर है, केंद्र जिसको अनंत। अब यहाँ पर वस्तु को रख दिए हैं तो इसका प्रतिबिंब एकदम यहाँ आ जाएगा, दर्पण के पीछे चला जाता, दर्पण के पीछे होता है, सीधा होता है, बहुत इंपॉर्टेंट, सीधा होता है तो ये क्या हो जाएगा? काल्पनिक। कोई प्रतिबिंब सीधा बन रहा तो काल्पनिक होता है।
अब देखो, इसके बाद जो है ना, काल्पनिक होता है, सीधा होता है, दर्पण के पीछे होता है, ठीक है ना। हाँ जी, बड़ा होता है, ये बात हमको यहाँ लिखना चाहिए था, बड़ा होता है, कोई बात नहीं, इसको यहाँ नीचे कर देते हैं, बड़ा होता है, क्या होता है, बड़ा होता है। थोड़ा सा मैं ये देख लेता हूँ, उसमें बहुत बड़ा लिखें कि नहीं, सही है। तो ये इसमें रहा, इसमें चार ही पॉइंट होगा कि अगर फोकस और पोल के बीच, फोकस और पोल के बीच रखेंगे तो वस्तु जो है ना, वस्तु का प्रतिबिंब दर्पण के पीछे चला जाता है, दर्पण के पीछे होता है, सीधा होता है, बड़ा होता है, काल्पनिक होता है। ये है मेरे भाई, ठीक है ना। तो अवतल दर्पण में जो है ना, हमने सारे लोकेशन को चूज कर लिए हैं, सभी लोकेशन को देख लिए, अनंत से चलाए, अनंत पर वाले रखे, उसके बाद अनंत और केंद्र के बीच रखे, फिर केंद्र पर रखे, केंद्र और फोकस के बीच रखे, फिर फोकस पर रखे, फोकस और ध्रुव के बीच रखे। और ध्रुव पर लाइएगा तो इसी जगह बनेगा, जो कि ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। तो मेरे भाई ये छः गो पॉइंट है आपके लिए, खास करके अवतल दर्पण में। आपने ये देखा कि समतल में तो काल्पनिक बन रहा, बराबर आकार का बन रहा है कि नहीं। उसमें एक और चीज कॉमन देखे कि काल्पनिक बन रहा, बराबर आकार का बन रहा, सीधा बन रहा। लेकिन अवतल दर्पण एक ऐसा दर्पण है जिसमें सीधा ही बनता है, उल्टा ही बनता है, छोटा बनता है, बड़ा बनता है, बराबर बनता है, दर्पण के सामने भी होता है, दर्पण के पीछे ही बनता है। इसमें हर प्रकार का प्रतिबिंब बनता है। तो बस इस वीडियो में मेरे भाई आज के लिए बस इतना ही। तो आप सारे लोग को अगर वीडियो अच्छा लगेगा तो मेरे भाई आप लोग लाइक करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे और दोस्तों के साथ जो है ना वीडियो को जरूर शेयर करेंगे। तो थैंक यू.